प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को देश विदेश से कई उपहार मिलते हैं और अगर आप उन्हें खरीदना चाहते हैं तो आपके लिए ये बेस्ट मौका है दरसल प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी 17 सितंबर को अपना बहतरवा जनम दिन मनाएंगे प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी के जनम दिन पर पिछले साल की तरह इस बार भी एक विशेश आयोजन किया जा रहा है आम लोग, खेल और राजनितिक नेताओं समेथ अलग-अलग शेत्रों के लोगों से प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी को मिले 1200 गिफ्ट्स को निलाम किया जाएगा गिफ्ट्स निलामी से जो भी पैसा इखटा होगा उसे नमामी गंगे प्रोजेक्ट के लिए दान किया जाएगा ओनलाइन होने वाली इस निलामी में कोई भी शक्स हिस्सा ले सकता है इसके लिए उसे pmmomentos.gov.in पर लॉग इन करना होगा 17 सितंबर यानी प्रधान मंत्री के जनम दिवस पर शुरू हो रही ये निलामी महत्मा गांधी के जनम दिन 2 अक्टूबर तक जारी रहेगी निलाम होने वाले गिफ्ट्स की कीमत 100 रुपे से लेकर 10 लाख रुपे तक है दरसल पीम मोधी को विभिन सांस्क्रितिक और इतिहासिक विरासत वाले उपहार मिलते रहते हैं ये उपहार उनको गनमान्य वैक्तियों से लेकर आम आदमी तक से मिलते हैं इन वस्तूओं में मध्यप्रदेश के मुख्यमंत्री शिवरा सिंग चोहान द्वारा उपहार में दी गई रानी कमलापती की एक मूर्ती एक हनुमान मूर्ती है यूपी के सीम योगी आदितेनाथ द्वारा गिफ्ट में दी गई एक सुर्य पेंटिंग तो हिमाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री जैराम ठाकुर का गिफ्ट किया गया त्रिशूल भी निरामी वाले पोर्टल पर है महरास्ट्र के डिप्टिसीम अजीत पवार ने कोहलापूर की देवी महलक्षमी की एक प्रतीमा भेट की थी उसे भी निराम किया जाएगा आंध्र प्रदेश के मुख्यमंत्री जगन मोहन रिड़ी की और से उपहार में दी गई भगवान वेंकिटेश्वन की प्रतीमा को भी श्रधालू ले सकते हैं प्रदान मंत्री के जरम दिन को खास बनाने के लिए पियम मोदी की गिफ्ट की ओनलाइन निलामी पहली बार नहीं हो रही है बलकि पिछले तीन साल से पियम मोदी के जरम दिन पर गिफ्टों की निलामी होती है सबसे पहली बार निलामी जनवरी 2019 में की गई थी हर साल 17 सितंबर को निलामी शुरू होती है इसमें पियम मोदी को मिले गिफ्ट को निलाम किया जाता है इससे मिली धनराशी को नमामी गंगे प्रोजेक्ट के लिए दान किया जाता है ये चौथा मौका है जब पियम मोदी के गिफ्ट के निलामी हो रही है PTI की रिपोर्ट के मुताबिक इससे पहले प्रधानमंत्री मोधी को दिये गए इन तोफों की एक विशेश प्रदर्श ने नई दिली के नैशनल गैलरी आफ मोडन आर्ट में लगाई गई है इस बार प्रधानमंत्री मोधी को दिया गया सबसे बेश कीमती उपहार उन खिलाडियों का है जिन्होंने कॉमन वेल्थ गेम और पैरालिम्पिक गेम्स में मैडल जीते हैं फिलाल इस खबर में तना ही देश और दुनिया की तमाम खबरों के लिए बने रहिए One India हिंदी के साथ